दोस्तों, आज के वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि कैसे आप कुकर में केवल 10 मिनट के अंदर बहुत ही यम्मी कढ़ी बना सकते हो। जी हाँ, 10 मिनट लगेंगे और कढ़ी आपकी बनके तैयार हो जाएगी। बड़ी आसान है ये कढ़ी की रेसिपी। एंड हाँ, इसे बनाने के लिए एक चीज़ आपको ध्यान देना है कि आपको वीडियो पूरा देखना है, क्योंकि एक भी स्टेप आप मिस कर दोगे ना तो आपकी कढ़ी जल जाएगी। फिर मत कहना श्रुति ने नहीं बताया। तो चलिए आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। मैं केवल दो लोगों के लिए कढ़ी बनाने वाली हूँ, अपने अपने पतिदेव के लिए। तो मैंने यहाँ पे केवल 100 ग्राम बेसन लिया है। इसी बेसन के अंदर मैं पकौड़ी भी बनाऊँगी और कढ़ी भी तैयार करूँगी। तो मैंने सौ ग्राम बेसन ले लिया, उसमें आधा चम्मच मैंने हल्दी ले ली है। अब मैं स्वादानुसार इसमें नमक ऐड करूँगी और थोड़ा पानी मिलाते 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 एक थिक, एक गाढ़ा बैटर तैयार करेंगे, क्योंकि हमें पहले पकौड़ियाँ तैयार करनी है। तो पकौड़ी के लिए मैं बैटर तैयार कर लेती हूँ। पकौड़ियों को तलने के लिए मैंने यहाँ पे ले लिया सरसों का तेल, जिसे धीमी आंच पर मीडियम हाई फ्लेम पर गरम करेंगे। दोस्तों, मैंने घोल में ना हींग डालना भूल गई थी, तो मैं दो से तीन चुटकी मैं हींग भी ऐड कर रही हूँ इस घोल के अंदर। साथ ही लगभग एक चौथाई चम्मच या आप तीन से चार चुटकी बोल सकते हैं, मैं यहाँ पे मीठा सोडा ऐड कर रही हूँ, जिससे हमारी पकौड़ियाँ बहुत ही फूली फूली और सॉफ्ट बनती है। दोस्तों, मैं पकौड़ियाँ बनाने की जो क्लिप थी वो रिकॉर्ड करना भूल गई थी, तो मैंने रिकॉर्ड नहीं किया, बट आप बात की देख सकते हैं पकौड़ियाँ काफ़ी फूली फूली बनी है। वैसे आपको पकौड़े बनाने आती है ना, वैसे ही बनानी है। तो चलिए हमारी पकौड़ियाँ तैयार हो गई है। अब बारी है कढ़ी बनाने की। तो दोस्तों चलिए कढ़ी बनाते हैं। ये जो वो घोल है जो हम पकौड़ी बनाने के लिए तैयार किए थे और इतना घोल बच गया था। अब उसी घोल में, उसी बेसन में मैं पचास ग्राम दही ऐड कर रही हूँ। दोस्तों दही आपकी थोड़ी खट्टी हो ना तो उसका मज़ा अलग ही है, तो, तो दही थोड़ी खट्टी भी है तब भी चलेगी। और इस पर मैं थोड़ा पानी ऐड करूँगी ताकि जो हमारा घोल है वो थोड़ा पतला तैयार हो। पानी इसमें काफ़ी पड़ने वाला है, पर हम पानी बाकी जो पानी है वो बाद में ऐड करेंगे। अभी हम क्या करेंगे, एक घोल तैयार कर लेंगे। तो फटाफट से एक घोल तैयार कर लेते हैं।
तो मेरा कुकर तैयार हो गया है कढ़ी बनाने के लिए और कैमरे की सेटिंग जो है वो मैंने गड़बड़ कर दी है। इसके बारे में आप जो चाहे कमेंट्स बॉक्स में कह सकते हैं। कमेंट्स बॉक्स आपके लिए, आप जो कहेंगे वो हम सुनने को तैयार हैं।
तो चलिए हम लोग कढ़ी बनाते हैं। तो अब कुकर के अंदर हम लोग ऐड करेंगे एक बड़ा चम्मच सरसों का तेल। सरसों का तेल थोड़ा गर्म हो जाने दीजिए। अब इसमें आधी चम्मच मैं ऐड कर रही हूँ जीरा और लगभग आधी चम्मच मैं इसमें हींग ऐड करने वाली हूँ। दोस्तों जीरा जब चटकने लगे तो जो हमने घोल, दही और बेसन का घोल तैयार किया है उसे डाल देना है। डाल के तुरंत चलाना है और तीस और तीस सेकंड के अंदर आपको कुकर कर देना है बंद।
हमें सिर्फ दो मिनट सीटी का वेट करना है। इसमें सी की आवाज़ आने लगी ना, आपको कुकर बंद कर देनी है। बस सीटी नहीं लानी है, बस आपकी सीटी में थोड़ी सी की आवाज़ आने लगे उसके बाद कर बंद कर देना है। मैं बताती हूँ, एक मिनट वेट करिए।
ध्यान से सुनिए सीटी की आवाज़ आ रही। सीटी, सीटी बननी शुरू हो गई। बस थोड़ा वेट करना है, सीटी आने नहीं देना है पूरा। ओके, गैस को हमें कर देना है बंद। बस कुकर चढ़ाना है, सीटी सू बोले गैस करना बंद, ठीक है। और थोड़ी सीटी मतलब एकदम से नहीं खोलेंगे, पाँच मिनट का वेट करेंगे और फिर कुकर को खोलेंगे। बात आपको बता दूं, अगर आप पूरी सीटी इसमें आप लाओगे तो आपकी कढ़ी जो हो जाएगी वो जल। जी हाँ, अगर आप ये स्टेप याद नहीं रखेंगे कि हमें केवल एक या दो मिनट ही लगने हैं इस सीटी के इंतज़ार में, पूरी सीटी हमें नहीं लानी है, बस थोड़ी सी सीटी की आवाज़ है उसमें बंद कर देना है। अगर हम ऐसा नहीं करते हैं तो हमारी जो कढ़ी है वो जल जाएगी। बस यही एक ट्रिक है कुकर में कढ़ी बनाने की, कम समय में कढ़ी बनाने की। तो चलिए, लेकिन स्वाद जो है वो लाजवाब है, सच में कढ़ाई फेल है इसके आगे, आप ट्राई ज़रूर करना। पर अगर ये स्टेप याद नहीं रखोगे तो कढ़ी जल जाएगी, फिर मेरे से मत कहना, फिर कहना मत श्रुति ने बताया नहीं।
तो जो सीटी है वो पूरी मैंने निकाल ली है, कुकर खोल दिया है और आप देखेंगे आपकी कढ़ी जो है बहुत ज़्यादा गाढ़ी हो जाएगी। तो आपको क्या करना है, आपको एक बार फिर से गैस ऑन करनी है और आपको इस पर पानी ऐड करना है। जी आप जितनी पतली रखना चाहें आपको उतना पानी इसमें ऐड करना है। और हाँ, थोड़ा सा नमक भी ऐड करना है, क्योंकि हमने अभी पहले नमक ऐड किया था पकौड़ी बनाते हुए, बाद में ऐड नहीं किया। तो पतला करेंगे और नमक को ऐड करेंगे। कढ़ी को दो मिनट के लिए खौलाएंगे। आधा चम्मच इसमें धनिया पाउडर ऐड करेंगे और थोड़ी सी लाल मिर्च ऐड करेंगे। और जो हमने पकौड़ियाँ बनाई थी उसे इस कढ़ी में ऐड करेंगे। एंड हाँ, दो मिनट के लिए खौला देंगे और आपकी कढ़ी बनकर तैयार हो गई है। कढ़ी तो हमारी तैयार हो गई, लेकिन टेस्ट के लिए राई का तड़का तो ज़रूरी है। तो एक पैन में मैंने ले लिया है लगभग दो चम्मच, दो छोटी चम्मच सरसों का तेल। थोड़ी सी राई लेंगे, राई ऐड करेंगे और एक लाल मिर्च ऐड करेंगे। राई जब तड़कने लगे, ठीक है, जब चटकने लगे तो हमें उठाकर ये तड़का डाल देना है कढ़ी में। और लीजिए, कढ़ी खाने के लिए तैयार है। आप ज़रूर ट्राई करना इसको, सच बता रही हूँ, कुकर में केवल दस मिनट लगे हैं इस कढ़ी को बनाने के लिए। लेकिन बनाते वक्त ये ध्यान रखना कि तैयारी पहले से हो। जब आप कुकर में डालें कढ़ी का घोल तो आ, मतलब आ, बेसन और दही का जो घोल हमने कुकर में डाला था उस टाइम आपको एक गिलास लगभग पानी अपने पास रख लेना है। जैसे आपको डालना है कढ़ी का घोल, जब देखें बहुत गाढ़ी है तुरंत थोड़ा पानी डालिए, उसे फटाक से मिलाइए, तीस सेकंड के अंदर बंद कर दीजिए। और लगभग जब आपकी सीटी भी ना आ पाए, बस सी से बोले ना, बस आपकी कढ़ी बन के तैयार है, आप उसको बंद कर दीजिए। फिर सीटी जब निकल जाए पूरी तो फिर आपको क्या करना है, उसमें थोड़ा पानी और ऐड करना पड़ेगा, क्योंकि कढ़ी जो होती है वो गाढ़ी हो जाती है। पानी ऐड करना है और उसे दो मिनट के लिए खौला देना है। धनिया और मिर्चा और नमक ऐड करना है स्वादानुसार, और हाँ पकौड़ियों को डाल देना है। फिर तड़का मारिए, कढ़ी बन के तैयार है। बहुत जल्दी बनती है, दस मिनट के अंदर बनती है। कुकर की जो सीटी होती है बस उस पर ध्यान दीजिएगा।
आई होप ये जो मेरी आज की रेसिपी आपको अच्छी लगी हो। अच्छी लगी हो तो प्लीज़ ट्राई करना। ट्राई करने के बाद अपना अनुभव कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर बताना। वीडियो को लाइक एंड शेयर करना एंड पहली बार चैनल पर आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो, बगल में लगी घंटी बजा दो। फिलहाल दोस्तों इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नई रेसिपी के साथ। तब तक आप अपना ख्याल रखिएगा। Bye bye, take care.